लड्डू तो आपने बहुत तरह के खाए होंगे, लेकिन आज हम आपको बनाना सिखाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त से सूजी के लड्डू। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शेफ़ मोहम्मद रफ़ी और आप देख रहे हैं food secret recipe YouTube channel. तो आज हमारे किचन में बने हैं बहुत ही ज़बरदस्त से सूजी के लड्डू, मुंह के अंदर घुल जाने वाले लड्डू आपको बनाना सिखाएंगे, बहुत ज़बरदस्त से दानेदार लड्डू। बगैर स्किप किए आपने ये पूरी वीडियो देखनी है। तो अगर आपको ये मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है Food Secret Recipe. तो आइए फिर देखते हैं आज की बहुत ज़बरदस्त सी सूजी के लड्डू की रेसिपी। तो आइए अल्लाह पाक के नाम से आज की बहुत ही ज़बरदस्त सी सूजी के लड्डू की रेसिपी शुरू करते हैं। बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही मज़े के बनते हैं। तो सूजी के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बोल ले लिया। बोल के अंदर शामिल कर देंगे बारीक वाली सूजी। देखिए एक कप मैंने सूजी ली है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप उसको ब्लेंडर के अंदर डाल के उसका पाउडर बना के फिर इस्तेमाल कीजिएगा। एक कप मैंने इसके अंदर सूजी शामिल कर दी है और आधा कप शामिल करेंगे इसके अंदर नारियल का बुरादा। ईज़िली आपको मार्केट से मिल जाता है, इससे बहुत ज़बरदस्त सा लड्डू का फ्लेवर आएगा। ये भी शामिल कर देते हैं आधा कप। आधा कप नारियल का बुरादा शामिल करने के बाद इसके अंदर शामिल कर देंगे दो कप दूध। दूध मैंने लिया है फुल क्रीम मिल्क, इससे बहुत ज़बरदस्त सा सूजी के लड्डू के अंदर फ्लेवर आएगा। आपने इसके अंदर फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल करना है। इसको करना है अच्छी तरह मिक्स, और मिक्स करने के बाद इसके अंदर शामिल करेंगे हम आधा कप क्रीम। मैंने फ़्रेश क्रीम का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास फ़्रेश क्रीम नहीं है तो आप इसके अंदर आधा कप घर में जो मलाई होती है वो भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन क्रीम से बहुत ज़बरदस्त सा लड्डुओं का फ्लेवर आएगा, बहुत ही क्रीमी लड्डू बन के तैयार हो जाएंगे। तो देखिए आधा कप मैंने लिया फ्रेश क्रीम, इससे बहुत ज़बरदस्त सा फ्लेवर आएगा और बहुत ही हमारे सॉफ्ट लड्डू बन के तैयार हो जाएंगे। ये भी शामिल कर देते हैं। क्रीम शामिल करने के बाद आपने इसको करना है अच्छी तरह मिक्स, और मिक्स करके आपने इसको छोड़ देना है 10 से 15 मिनट के लिए, लाजमी रेस्ट पे रखना है। सूजी थोड़ी सी फूल जाएगी तो इसको ऊपर से कवर कर देते हैं अच्छी तरह मिक्स करके 15 मिनट के लिए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह 15 मिनट बाद। सूजी को हमने 15 मिनट के लिए छोड़ दिया है। तो अब हमने ड्राई फ्रूट को रोस्ट करना है। तो ड्राई फ्रूट को रोस्ट करने के लिए मैंने पैन चूल्हे के ऊपर रख दिया, फ्लेम स्लो रखी हुई है। इसके अंदर शामिल कर देंगे सिर्फ 3 टेबलस्पून देसी घी। आप इसके अंदर ऑयल भी शामिल कर सकते हैं और नॉर्मल घी भी इसके अंदर शामिल कर सकते हैं। फ्लेम ऑन करेंगे और फ्लेम को आपने स्लो रखना है। इसके अंदर शामिल कर देते हैं ड्राई फ्रूट शामिल करेंगे 2 से 3 टेबलस्पून लिए मैंने किशमिश, 2 से 3 टेबलस्पून बादाम कुटे हुए और काजू और अखरोट, और थोड़े से कद्दू के बीज हैं उनको भी आपने अच्छी तरह भून लेना है। और 2 से 3 टेबलस्पून मैंने इसके अंदर शामिल किया है नारियल का बुरादा। बस आपने क्या करना है कि 2 से 3 मिनट के लिए आपने ड्राई फ्रूट को रोस्ट कर लेना है। इससे बहुत ज़बरदस्त से क्रिस्पी हो जाएंगे और इनका फ्लेवर बढ़ जाएगा। इससे बहुत ही ज़बरदस्त सा लड्डुओं के अंदर फ्लेवर आता है।
तो स्लो फ्लेम के ऊपर देखिए हमने ड्राई फ्रूट को रोस्ट कर लिया। अब मैं इसकी फ्लेम बंद कर रहा हूँ, इसको निकाल लेंगे प्लेट के अंदर। बहुत ही ज़बरदस्त से हमारे ड्राई फ्रूट रोस्ट हो गए हैं। देखिए कितना ज़बरदस्त सा कलर आ गया है। ज़्यादा नहीं आपने इसको रोस्ट करना। तो देखिए इसी पैन के अंदर देखिए मैंने सूजी को पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दिया था। पंद्रह मिनट हो गए हैं, कितनी ज़बरदस्त सी सूजी फूल गई है। इसी पैन के अंदर शामिल कर देते हैं सूजी को जो हमने भिगो के रखी हुई थी क्रीम और दूध के अंदर। तो आपने क्या करना है कि आपने रखनी है फ्लेम स्लो, और स्लो फ्लेम के ऊपर आपने इसको चलाते जाना है और पकाते जाना है। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे ये हलवा बन जाएगा, जैसे सूजी का हलवा बनाते हैं इस तरह की इसकी शक्ल आ जाएगी। और आपने इसको छोड़ना नहीं है, इसको मिक्स करते जाना है और आपने इसको चलाते जाना है और भूनते जाना है। बहुत ही ज़बरदस्त सी आसान सी रेसिपी है, इससे बहुत ज़बरदस्त से क्रीमी सॉफ्ट लड्डू बन के तैयार हो जाएंगे। बस आपने जैसे मैंने रेसिपी बताई है इस रेसिपी को फॉलो करना है। तो देखिए इसको अच्छी तरह मैंने मिक्स किया है और फ्लेम मैंने स्लो रखी हुई है। बहुत ही ज़बरदस्त से लड्डू बनेंगे आपके। तो देखिए कितनी थिक हो गई है सूजी। इस तरह जब आपकी सूजी थिक हो जाए और हलवा बन जाए तो आपने फ्लेम को कर देना है मीडियम, और मीडियम फ्लेम के ऊपर आपने इसको चलाते जाना है और भूनते जाना है। सूजी का हमने बहुत ही ज़बरदस्त सा दाना तैयार करना है। तो देखिए स्पैचुला मैंने ले लिया है, इससे आपने इसको प्रेस करते जाना है हलवे को और भूनते जाना है मीडियम फ्लेम के ऊपर। बिल्कुल भी आपने इसको छोड़ना नहीं है। पाँच से सात मिनट लगेंगे और आपका सूजी का दाना तैयार हो जाएगा। तो देखिए पाँच से सात मिनट के लिए मैंने अच्छी तरह सूजी को भून लिया है। कितना ज़बरदस्त सा सूजी का एक एक दाना तैयार हो गया है। कितनी ज़बरदस्त सी हमारी सूजी भुन गई है, कितना ज़बरदस्त इसका दाना तैयार हो गया है। इसी तरह का आपका होना चाहिए। फ्लेम कर रहे हैं बंद। इससे ज़्यादा आपने सूजी को भूनना नहीं है, ना इससे ज़्यादा आपने इसको कलर देना है। देखिए कितना ज़बरदस्त सा हमारा सूजी का एक एक दाना तैयार हो गया है। इसके अंदर शामिल कर देंगे ड्राई फ्रूट जो हमने देसी घी के अंदर भून के रखे हुए थे। अभी हमारा सूजी का बैटर बहुत ज़्यादा गर्म है, इसके अंदर चीनी ना आप शामिल कीजिएगा। इसको करना है आपने थोड़ा सा ठंडा, चूल्हे से निकाल के इसको रख देंगे और फिर इसके अंदर शामिल करेंगे चीनी का पाउडर। अभी शामिल कर देंगे तो चीनी पानी छोड़ेगी और पूरे लड्डू हमारे ख़राब हो जाएंगे, फिर लड्डू नहीं बनेंगे, ये हलवा बन जाएगा। तो देखिए इसको थोड़ा सा मैंने ठंडा कर लिया था, इसके अंदर शामिल कर देती हैं पाउडर चीनी एक कप। एक कप बिल्कुल परफेक्ट है। और तीन से चार अदद मैंने चीनी के अंदर इलायची शामिल की थी और ब्लेंडर के अंदर डाल के चीनी को मैंने पाउडर कर लिया है। ये एक कप पाउडर है चीनी का। आप चीनी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितनी आपको पसंद है इसके अंदर शामिल कर सकते हैं। मैंने एक कप की है, एक कप बिल्कुल परफेक्ट है। ये शामिल कर देते हैं और इलायची का पाउडर भी इसके अंदर शामिल करके मैंने इसको ब्लेंडर में डाल के पाउडर कर लिया था। अच्छी तरह आपने मिक्स करना है। देखिए कितनी ज़बरदस्त इसकी लुक आई है।
और बहुत ही ज़बरदस्त से लड्डू बन के तैयार हो जाएंगे। देखा आपने कितना ज़बरदस्त लग रहा है। और बनाएंगे लड्डू। लड्डू आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बड़े छोटे बना सकते हैं, जैसे आपको पसंद है। तो इस तरह आपने थोड़ा सा सूजी का बैटर लेना है और आपने लड्डू बना लेने हैं। बहुत ही आसानी से बन जाएंगे, कोई इनमें मुश्किल काम नहीं है। देखिए इस तरह आपने लड्डू बांध लेने हैं। देखिए कितना ज़बरदस्त सा हमारा एक लड्डू बन के तैयार हो गया है। इसी तरह सारे लड्डू बना लेते हैं तो फिर आपको दिखाते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त से लड्डू बन के तैयार हो जाएंगे, कोई इनमें मुश्किल काम नहीं है। देखिए कितने ज़बरदस्त सी लड्डुओं की लुक आई है। ये देखिए हमारा लड्डू बन के तैयार हो गया है। बहुत ही ज़बरदस्त से लड्डू बन जाते हैं। एक मैं और आपको बता देता हूँ। इसी तरह सारे लड्डू बना लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बड़े ही ज़बरदस्त हमारे सूजी के बहुत ही ज़बरदस्त से दानेदार लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। तो अगर आपको जो मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है Food Secrets Recipe, और साथ में नोटिफिकेशन को प्रेस करें ताकि मिल सके आपको मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक किया करें, इसकी वजह से मेरी हौसला अफजाई होती है। और मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। तो जाते जाते मैं एक आपको तोड़ के दिखाता हूँ। देखिए कितने ज़बरदस्त हमारे सॉफ्ट दानेदार क्रीमी लड्डू बन के तैयार हो गए हैं।